एक बार देवराज इंद्र की सभा स्वर्ग में लगी हुई थी। इसमें दुर्वासा रिशी भी भाग ले रहे थे। चिस समय सभा में विचार विमर्ज चल रहा था उसी समय सभा के मध्या ही पुंजिकस्थली नामक इंद्रलोग की अपसरा बार बार इधर से उधर आ जा रही थी। सभा के मध्य पुंजिकस्थली का यह आचरन रिशी दुर्वासा को अच्छा न लगा। दुर्वासा रिशी अपने ख्रोध के लिए प्रसिध हैं। उन्होंने पुंजिकस्थली को कई बार टोक कर ऐसा करने से मना किया लेकिन वहन सुना कर वैसा ही करती रही तो दुर्वासा रिशी ने कहा, तुझे देव सभा की मर्यादा का ज्यान नहीं। तु कैसी देव अपसरा है जो वानरियों की तरह बार बार आ जाकर सभा में व्यवधान डाल रही है। जा, अपनी इस आदत के कारन तु वानरी हो जा। दुर्वासा रिशी का शाप सुन के कारण यह भूल में अंजाने में करती रही और आपकी वर्जना पर भी ध्यान न दिया। सभा में व्यवधान डालने का मेरा कोई उद्देश्य न था। प्रिपया बताए, अब आपके इस श्राप से मेरा उद्धार कैसे होगा। अपसरा की विनती सुनकर रिशी दुर वासा पसीजे बोले, अपनी इस चंचलता के कारण अगले जन्म में तू वानर जाती के राजा विरेज की कन्या के रूप में जन्म लेगी। तू देव सभा की अपसरा है, अतख तेरे गर्ब से एक महान बलशाली या शस्वी तथा प्रभू भक्त बालक का जन्म होगा। पुंजे कपसरा को संतोश हुआ। उनर जन्म में वानर राज विरेज की कन्या के रूप में उसका जन्म हुआ। उसका नाम अंजना रखा गया। विवाह योग्य होने पर इसका विवाह वानर राज केसरी से हुआ। अंजना केसरी के साथ सुकूर्व प्रभास तीरत में रहने लगी इस क्षेत्र में बहुत शान्ती थी तथा बहुत से रिशी आश्रम बनाकर यग्यादी करते रहते थे एक बार ऐसा हुआ कि वन में विचरने वाला शंखबल नामक जंगली हाथी प्रमत हो उठा तथा वन में उत्पात मचाने लगा उसने कई आश्रमों को रौन अश्रम तथा आश्रम वासियों की रक्षा के लिए तत्ताल वहां आये और शंखबल को बढ़ी कुशलता से घेर कर उसके दोनों दातों को पकल कर उखार दिया पीला से चिंगहरता हुआ वह हाथी वही धराशाय हो गया और मर गया आश्रम की रक्षा के लिए उनके अचा प्रकार भविश्य में तुम्हारा होने वाला पुत्र पवन जैसे वेग वाला होगा तथा रोद्र जैसा महान बलशाली होगा तुम्हारे बल तेज के साथ साथ उसमें पवन तथा रोद्र का तेज भी व्याप्त रहेगा केसरी ने कहा रिशिवरो मैंने तो बिना किसी का परनाम कर चले गए। समय आने पर अंजना के गर्ब से एक बालक का जन्म हुआ। उसमें अपने बाल्यकाल से ही रिशियो द्वारा दिये आशीरवाद का तेज झलिकने लगा। बालक तो था ही। उसके बाल कौतुक से जब रिशियों को असुविधा होने लगी तथा उनके पूजा पाठ और यग्यमे व्यवधान आने लगा तो उन्होंने उसके स्वभाव में शांती लेने के लिए आशीरवाद जैसा शाप दिया कि तुम अपने बल को हमेशा भूले रहोगे जब कोई तुम्हें आवश्यक होने पर तुम्हारे बल की याद दिलाएगा तब फिर तुम्हें अपार बल जागरत हो जाएगा। इससे वह बालक शांत स्वभाव का हो गया। केसरी नंदन यह बालक आगे चल कर हनुमान नाम से प्रसिद हुआ। सीता जी की खो जी की